देर्टुदेंट्स, तोडेज माई लेक्चर इस एस्टिमेशन, QSVS दा एक एहम चैप्टर है जिनू अपार ज्य डिसकस करना जारे हैं ते एस्टिमेशन इत्थ हों इस्टार्ट हुन दा QSVS, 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 QSV determining is roughly calculating or making and educated gas educated gases करके कुंकि तोटली complete उसी दसना मुदा सारा प्रजेक्ट पास के में होना फैल के मुदा इद हुटे डिपन्द करदा estimating is the technique of calculating or computing the various quantities and expected expenditures किन्यां को जडियां ने उदे उते material लगना है किन्यां materials दियां जडियां किडियां qualities होने हैं चाहिएं दियां ने उन्हें specifications कीने थे किन्ना को ते खर्चा हो गए सारा कोई एस्टीमेट दा पार्ट है एस्टीमेशन इस सेंट्फिक वे ओफ वर्किंग आउट अप्राक्षिमेट कॉस्ट ऑफ इंजिनेरिंग पर्जेक्ट विफोर एग्जिगुशन अफ दवर एक्चुली जेपा गल करिये कि सेंट्फिक वे जीदे बेच मैथमेटिक्स भी इन्वालव है जीदे बेच हर जीदे होगा की होगा किन्य टाइम चेह होगा किड़े-कड़े मटीरियल देलोड़े होगा एक्टी टोटली डिफरेंट फ्रॉम कल्कुलेशन दा एक्जेक्ट कॉस्ट क्योंकि एक्जेक्ट कॉस्ट एंड दे बिच होनी है ए ए राफ आइडिया होदे बारे एस्टीमेश चैंड रॉड़े में डाइड लिफिटिय। चैंड देलोड देलोड़े तो फॉर्प्रवेशन देलोड़े ऑनन धोर्व नुट चैनदी या टेड़े-कडेडी परसीजर ने अगास चैनदी एक्डे-क्डेडी माटेरियल जुज ओने यहा लेवर कितने दी यूसोंगी य साइट उफ दग जग्ट्ट्ग्वेंट ये सारा कुछ तो न्नो इदे वेच्छ होना चाहिंद है एन एस्टीमेट अफ दा कोस्ट अफ चॉस्ट जब परबावल कोस्ट अफ देट जग्ट्वब चॉस्ट फॉं प्लैंग इस्पैसिपैसिकेशन दे उट्टों ही सेनो तोटल एस्टीमेट ते फाइनल जेडी कॉस्त पांतो दास प्रसेंट था उन्हें देचे डिफरेंस नहीं हुने के इंदा तोड एस्टीमेट जेडा नहीं जांदे नीड ऑफ एस्टिमेट उद्धी जरूरत क्योंड इट हेल्स तु वर्क आउट दा प्रेक्सिमेट कॉस्ट ऑफ प्रजेक्ट इन ओडर तो डिसाइड इस पीजिबिल्टी के प्रजेक्ट केड़ फीजिबल भी हैक नहीं है कि यूँ प्रजेक्ट शुरू हो सकता क्योंकि कि किनना को फंड उदेगली जरूरत किनने टाइम चो कंप्लीट सब्सक्राइब एस्टीमेट ही दा सकते हैं और क्यार्मेंट्स ऑफ कंट्रोल्ड मटीरिल्स सच चैस सेमेंट यान स्टील कुछ मटीरियल रिद्धान ने जिनननानों सान्नु पहलां स्टाप रखना पेंदा क सारा कुछ होगा फिर सी एस्टीमेट नो अच्छी तरह कर सकते हैं सो नीड ते द्वारा होनें इट इस जस्ट फर फ्रेमिंग दा टेंडर फोर दा वर्क एंड चेक कंट्रेक्टर्स वर्क डूरेंग एंड आफ्टर इट्स एक्जिकुशन जदो काम शुरू होना दू पह it from quantities of different items of work calculated in detail estimation our sources are allocated to different activities of the project and ultimately their duration कम किने समेच होना की में होना के डा केरे sources कितों कितों लें अंदा जाना हो सारा को शचेडियों जेडा आगा वो एस्टीमेट दे त्ट वर्क डियों सांटैश थेन ये ऐसी बरा सक दें तो सरी रोड डूस्ट्रक्शन काड़निया होर मेथड़ोली जाएटि टैनल डी करनिया होज़ चाहिए डैम डी करनिया होर के अरपोट करनिया होर के शोगर hm इन्गी करनी हो चैनि है सोदे लिए डिफ इसन मेठालोजी चाहिन दिए डिफरेंट टाइप देज्टिंग खर्चेए ने उन्हां सारा आधे मशिनरी के डि रिक्वाइड है और को इसाण टेक्नीक्स के डिया ने उनना देटिए डपर गौटी ऑफ लेबर अट बेडर कंड आउटपूट हैंस ओवराल कॉस्ट बैदर कंडिशन बिल्कुल सब तो बड़ी घल है कि वैदर कंडिशन तो ही सब कुछ जड़ा डिसकस होने हैं ग्राउंड कंडिशन के जिदी तुसी उठाओ एक्सकेवेशन करनी हैं ड्राइब है हार्ट सॉएल है साफ्ट सॉएल है शैल सब्सक्राइब है मिटे राम लड़ पटे जा रही है कट कर्च है पर जे गडियां ने डी फांडिशन ने जिनना वसी पाइल फांडिशन वगरा कहने हैं जहां राफ्ट फांडिशन दे जरूर था तो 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 कर्चा बाच जोगा साइट क्रिशन दे विच हो रहा हुँ था कि सोर्स ऑब विल्टी ऑफ सफिशंट इस सप्लाई ऑफ मटेरियल के जिड़ा मटेरियल है के गुट क्वालिटी दे विच उत्थी लोकली अवेलेवल है दा अवेलेविल्टी ऑफ कंस्ट्रक्शन मिशिनरी आलसो एफेक्ट के म संट्रक्शित करने पट्रें ओवैं खार्क्री विचे तो उन्हुं पहलना ही एस्टीमेट नौन तो पहलना दसाना पब एगा एशेंचल क्वालिटीज ऑफ गुड़ एस्टीमेटर उनियां के क्वालिटीज चाहिन जाने जिटक एस्टीमेटर जांग कौंटिटी सरवेर ओ इन परपेरिंग एस्टीमेटर था एस्टीमेटर मस्त है फूड़ नौलज रिगार्डिंग दा इंपॉर्टेंट रूल्स लेगवें की आउनु पता होना जैने स्पेसिफिकेशिंगेशन चीयां रेत अनल्सीस दा पता होना जैंदा उनु कंट्रेक्ट शेस्टम रप्ता होना जैननों टैंडर दी नौलेज रिग्यां हर चीज था नौलेज होने चीए ही मस्ट थारूली अंडर्स्टेंट दाड् कर चुक किया ते उन्हों पता होना चाहिए कि किडियां किडियां स्पेसिफिकेशनस नी अशेंशल क्वालिटी ज़्यां स्वालिट्व गुट नौलज वोड रहां स्पेसिफिकेशनस न्हों पता होना चाहिए नहीं कर शक्राइब आता होना चाहिए दे विद पता होना चाहिए इतना इज्द वरकमेंट मिल जानगे इदा नी मशिनरी मिल जू एस त्रिक के दा एरिया होस्ता इसलेक्शन फ़ गुड मैथड फॉर पर प्रपिरिंग एस्टीमेट अविल्टी तू वी केरफूल हाड वर्किंग होना चाहिन दा एकुरेट एस्टीमेट बना रहा चाहिन दा अविल्टी तो क्लासीफाई अडवेलिवेट डाटा रेटिंग टू एस्टीमेट अले द्वाले एरिये देवेचे डाटा के मटीरिल कितो परवाइड होनेगे बैंक घित थे होगा हर चीज कितां तो नों हर की दा पता होना चाहिए ड़ेटे टो विजुलाइज दा स्टेप्स डूरिंग दा प्रसस ऑस अस्ट्रेक्शन के पहला की होगा पहला जड़ी साइट सेलेक्शन होगी साइट सेलेक्शन तो बाद जड़ीयां ने तुम्हें फाउन्डेशन्स और डेक किता जोगा फिर फाउन्डेशन्स नों कॉंप्लीट किता जोगा फिर उस तो बात का इस अच्छन की टी जानिया वाल्स दी सारा कोश्चों नों कलीर होना चाहिन दा एंड ताग जो तक के पुरे दे पुरी फिनिशिंग नहीं हो सागी essential qualities of a good estimator before preparing the estimate the estimator should visit the site site नो पहला visit करे geosite नो visit नहीं करता हूँ conditions ता नहीं पता लगड़ा कि उत्थे की conditions ने कि उत्थे bank मज़ूद है कि उत्थे local GDL labor मज़ूद है कि उत्थे assess easily है इस हर यह चीज जन ता ही पता होनगे हैं जियो उत्थे जाके visit करूगा make a sketch उन्हों कमकी करने चाहिए हैं सब तो पहला है अपने कोड़िक dairy रखने चाहिए हैं make a sketch of the site showing all important details obtain information concerning light power and water पाणी कि थूआओगा बिजली कित्थों आओगी सारा पता होना चाहिए दसके और information concerning banking facilities note conditions of streets leading to railway yards and material dealers के केडियां केडियां सडकन दे थूँ जां केड़े केड़े railway track दे थूँ जड़ा material प्रवाइड हो सागा जड़ा इंवेस्टिगेट जर्नल efficiency of local workmen जड़े लोकल होत्थों दे laborer जड़े मेस्टरी ने सारे आंबारे होनु detail पता होनी के इंडिया types of estimate जड़े ने there are main two types of estimate rough cost estimate detailed estimate depending upon the purpose of estimate contractors estimate और engineers estimate और the progress estimate जड़े ने जड़ा करने के अपने कमनो टेंडर लोगेरा लौन दी सारा कुछ engineers estimate के engineer ने करने के जो contractor ने लिता को सही अग नहीं है progress estimate के progress की हो रही है work दी as per the requirements of contract और tender हो रही है कि नहीं हो रही है वो सारा कुछ पता होना चाहिए दे so rough cost estimate सबतों पहला unit cost is worked out for project similar to the project under consideration carried out recently in near the same side conditions के same side condition दे उते suppose करो के तुसी कर बना ना चाहने तो अड़े किसे गमांडी ने अले दुआले आले ने ओखोजा कर बनाया होवे same conditions और उदा किन्नक खर्चा आया जे उन्हें पांसाल पहला बनाया किन्नक materials the rate increase होए ने उन्हों सारे नो असे करके unit cost कर लेने के उदा स्केर फोट दे उते इन्हां खर्चा आया था हुण साड़ा जेड़ा में कान बनाया होगा तो स्केर फोट दे उते किन्ना खर्चा होगा सो इदे उते डिपैंड कर भाए रख KAUST estimated to find rough cost of any project this work average unit cost ते multiply कर तेना उन्हों किन्निया कॉन्टिटी से उते ने जहन दो जा जान जिन्ना साड़ा जी में स्केर unit के नेने कोगः कि unit से ने उनना दो ते for example in case of building जी में पहला तो दो दो कर चुके दिस कॉस्ट इस सम्टाइम सब्जेक्टेड टू बाइवरेज प्रसेंटेज राइज इन कॉस्ट आप्टीरियल और वेज़ेज मलगे जैसे कि दो चार साल प्राणिंगल कर रहे हैं उद्विछ एवरेज राइज किलना हुए है उद्वे उत्ते डिपेंड करते हैं रवकॉस्ट एस्टिमेट जेड़ा में बिप्रिपेड ओन दो फॉलिंग बिसेज फोर दिफरेंट थाइप्स अप्रजेक्ट सब्सक्राइब कॉस्ट आपर स्केर फिट कवर्ड एरिया जाँ पर क्यूबिक मिट्र एरिया उदिन और स्टिक के नाट कर लाइना हुए पॉब गेस्ट उत्वासी सान्नों पता होनी चाहिए दिया और आफ कॉस्ट एस्टिमेट कॉस्ट पर क्यूबिक फूट इस पर्टिकुलरी सुटिफाल फॉर कमर्शिल ऑफेसे शॉपिंग सेंटर्स एंड फैक्टरी बिल्डिंग जिमें मैं गलके सी स्केर फीट जां के विक फी स्केर जड़ा पांसो लीटर दा हजार लीटर दा किन्ने गैलेंस ओधे डिपेंड कर दा ते ओधे उधे असी डिस्कस करने हैं फॉर रोड्स रोड्स बगेरा देली जा रेल भी ट्रेक्ट देली कॉस्ट में भी फाउंड आउट पर किलोमेटर और पर मील ऑफ लेंद फॉ स्टीट कास्ट में भी पर हंडर फीट मीटस क्योंकि जेडी रोडस नोहीं ही छोटे जूटे जुनिट सने हो दे स्टीट से इनकेस ओब रिजेश कोस्ट पर फुट मेंटर आफ दा क्लियर स्पैंड एक्टर ले कॉर्णर तो दुज़े कॉर्णर तक किन्ना लेंध था विल्डिंग जी देवेच फॉर्टी रेजिनेंशल फ्लैट्स ने अधर डिटेल्स आर गीवन इन दे टेबल उन्हों आप डिसकस कराएंगे एक टेबल है देखो इदे विच असी कि में मुणा उना सब तो पहला पोर्शन जी मल्टी स्टोरी बिल्डिंगा ग्राउंड फ्लोर दे उते किया फर्स्ट फ्लोर ते किन्ना घर चाहूं सैकंड फ्लोर ते किन्ना आऊगा एघिया स्केर फेट किन्न इस्केरफीटल में दे बिज्य में अपना 200 खेब तैंसो स्केर फीट तो त्फव तुौन स्केर फीट जिन नहीं भी है विल्डिंग वर्क्षों प्लोर कि प्रम जो दे दोते किनना खर्चा उगा यह लंब सम्कर्चा उसाइदा सर्कूलेशन एरिया जड़ियाने लेफ्ट वगएरा जान तोड़ियां गैलरीज ने पर स्केर फिट दो ते किन्ना खर्चा होगा जेडा शॉपिंग कमप्लेक्स 1st व्लोर। Israeli system के फत HOWड करो disruptive कि आधान बड़ियां तोड़ स सूरे फॉल क् villasya होगा करो कि कुए 합니다 परेक्ट लोचटी कि कर लगिती है जिर्म रख हो दियां रोड टी वैंस ते लबड़ लैंस केभिए होगा अक्स्टनल सीज टे किननाँ खर चाऊगा अक्स्टेनल वाटर सप्लाई ओबरेड अई अंटरगाउड वाटर लो खाँट्रियो HEL Ürelt इतना निकी चार्जी ने जिनना वसे डिस्क्स करने हैं उग पता हुण होने चाहिंदे निए कुछ कोश्चन्स ने जिडे तो डेल इने assignments देले तुडेंट्स तुडेंट्स उन्णा नो तुस्सी जुरूर के प्रपेरा rose कॉस्ट एस्टीमेट फॉर एजिदेंशल बिल्डिंग में छोटा जो क्वेस्चिन देता है उदा प्लिंथे रिया हैगा 1500 स्केर मेटर प्लिंथे रिया रेट जेड़ा हैगा 900 पंजा पार स्केर फीड एक्स्ट्रा फॉर स्पेशल आर्खिटेक्ट्चर टीमेंट 1.5 परसें एकक्स्टा फॉर इंटरनल इंस्टॉलेशन 14 परसेंट एक्स्टा फॉर लेक्रिकल ज्यां गैस बगार है 자 ale creep अम्छुडा परसेंट 10 ने सुपर्विजन चार्लिंच 09 इडिजाइन चार्जि nessa जिद्फु परसेंट ओवराल हो जी लें पहले ने के चाहे ता ज़ीड़ा प तो दा 1.5% कड़ोंगे फिर वाटर स्पलाई दा कर्चा 5% कड़ोंगे एक्सा इंटर्नल इंस्टॉलेशन दा 14% कड़ोंगे एक्सा एलेक्रिसिटी दा 16% करऊंगे इन्हा सारे नों पहला एड कार लोगे फिर कॉंटिंगेंसी चार्जेस क्योंकि वो सारे दोती लगड़े ने स्प्रिविजन चार्जेस 8% वह भी सारे दे लगड़े ने दिदान चार्जेस 2% वह सारे दे सारे दे लगड़े चाहे सूप्रिवेजन आ चाहे कुछ है तो उन्हों सारे नों एड करना तो बात साधे कॉल जड़ा एस्टीमेट कम्प्लीट हो जीगा तो यह आज दा लेक्षर सीगा मैं तो नो कुछ गेडियां असाइंडमेंट्स ने कोई तो बात पामागा तोसी ओनो कम्प्लीट करने ठैंक्स अलोट आज देले यह नहीं है कालों अपना इस दा सेकंड पार्ट करांगे ठैंक्स अलोट